मिट्टी के चूल्हे पे बनी हुई सौंधी सौंधी खीर और घी में डूबी हुई रोटी, ये है हमारे खरने का विशेष पहचान। मैंने भी मिट्टी का चूल्हा ले लिया और दूध के कुछ पैकेट्स लिए और मैं अपने पति का इंतज़ार करने लगी, क्योंकि वो गेहूँ पिसवा कर आने वाले थे और वो गेहूँ पिसवा कर आए और बिल्कुल ओवर एक्टिंग करते हुए आए और उन्होंने मुस्कुरा कर मेरी तरफ़ देखा। एक्चुअली खरने के दिन ही हम गेहूँ पिसवाते हैं, जिससे हम खरने के दिन रोटी और बाद में ठेकुआ बनाते हैं। मैंने भाई ने गेहूँ और चावल के आटे को रखा और फिर हम गोबर के बने हुए गोईठे को भी लेकर आए और उसके बाद हमने खरने की तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। और ये रहा वो कमरा जिसमें मैं छठ करने वाली हूँ। फिर मेरे यहाँ नौ लीटर गाय का दूध आया, जिसे मैंने गैस पर गर्म करने के लिए छोड़ दिया, क्योंकि मुझे डर था कहीं दूध फट ना जाए शाम तक। मैंने चूल्हे की पूजा किया और उसके बाद नौ लीटर दूध को खौलाया और साथ में ही चावल को धोकर रख दिया। और ये रहा खजूर गुड़, जिससे मुझे खीर बनाना था। भाभी चूल्हे को सेट करने में लग गई। उस उन्होंने ईंटे पर चूल्हे को अच्छे तरह से रखा और उसके बाद मैंने चूल्हे की विशेष पूजा अर्चना की। हमारे यहाँ सबसे पहले चूल्हे की विशेष पूजा अर्चना की जाती है और अग्निदेव का आह्वान किया जाता है ताकि हमारा भोजन स्वादिष्ट हो। सिंदूर और हल्दी से हम चूल्हे को टिकते हैं। टिकने का मतलब है हम उसमें लगाते हैं। बहुत ही प्यार से फूल, अक्षत, इन सबसे हम चूल्हे को बहुत अच्छी तरह से श्रद्धा से पूजते हैं। फिर मैंने चूल्हे को प्रणाम किया और उसके बाद मैं आग को जोड़ने में लग गई, मतलब चूल्हे को जलाने में। आम की लकड़ी और गोबर से बने हुए उपलव से हम चूल्हे को जलाते हैं। फिर मैंने रुई और घी और कपूर के साथ चूल्हे को जलाया। आम की लकड़ियाँ अगर सूखी हों तो चूल्हे में आग बहुत ही जल्दी पकड़ लेता है। भाभी ने भी मेरी मदद की, क्योंकि ये सब हमारे लिए कुछ नया है। हम मिट्टी के चूल्हे पर रोज़ तो खाना नहीं बनाते ना। धीरे धीरे करके आग तेज़ हो रहा था और जैसे ही आग तेज़ होगा, मैं इस चूल्हे पर खीर के पतीले को चढ़ाऊँगी। और फिर पीतल के पतीले में मैंने पाँच लीटर दूध डाला और उसे धीरे धीरे करके पकाने लगी। बाकी का दूध मैंने गैस पे चढ़ा दिया, क्योंकि मुझे लगा कि उतना भारी पतीला ये चूल्हा नहीं सहन कर पाएगा, इसलिए मैंने पूजा के लिए पाँच लीटर दूध के ही खीर को बनाया।
और छठ के गीतों के साथ धीरे धीरे मैंने खीर को बनाना शुरू किया। जैसे ही दूध आधा हुआ, फिर मैंने चावल डाल दिया और बाकी का चावल मैंने गैस पे चढ़े हुए दूध के लिए छोड़ दिया और फिर धीरे धीरे मैं उसे पकाने लगी। चूल्हे पर धीरे धीरे खीर पकता है, इसीलिए उसमें एक सोंधी सी खुशबू आती है। फिर मैंने रोटी बनाने के लिए आटा भी गूँथ लिया। आटे को हम जितना गूँथते हैं, रोटी उतनी ही मुलायम बनती है। और फिर मैंने चौके बेलने पर रोटी बेलना शुरू किया और भाभी उसे पकाने लगी। चूल्हे पर पकी हुई रोटियों का स्वाद ही कुछ अलग होता है। और एक तरफ गैस वाला खीर भी बनकर तैयार हो गया, दोनों खीर बन के तैयार हो गए। और फिर मैंने खजूर गुड़ को तोड़ तोड़ कर उसके ऊपर थोड़ा सा ठंडा होने के बाद डाल दिया। और इधर हम अपनी सारी रोटियों को बनाकर तैयार करने लगे। और फिर मैंने पूजा की तैयारी की। केले के पत्ते में मैंने मिट्टी के पांच छोटे छोटे बर्तन रखे और उसके ऊपर पांच रोटियां घी में डुबो कर रखी। उसके ऊपर मैंने केले को छील कर रख दिया और एक दिया जलाया और मैंने छठी माता का आह्वान किया। ये हमारा पहला भोग है जो छठी माता को जाता है। और इसी तरह कहा जाता है कि हमने केले के पत्ते पर भोग लगाकर छठी माता का आह्वान किया और फिर उन्हें सिंदूर और हल्दी से पूजते हैं और इस तरह हमारे खरने का विशेष प्रसाद तैयार हो जाता है। इस प्रसाद को ग्रहण करते समय हम अपने कमरे को बंद कर देते हैं, क्योंकि अगर एक भी आवाज़ हुई या किसी ने देख लिया तो फिर ये खरने का प्रसाद प्रसाद नहीं रहता। छठ हमारे लिए हमारी आस्था, हमारी आत्मा से जुड़ा हुआ त्यौहार है। और आगे मैं छठ के विशेष नियम, अर्घ, पूजन, इन सब का वीडियो भी आपके साथ शेयर करूंगी, आप उसे अवश्य देखिएगा। और प्रकृति की इस विशेष पूजा को क्यों और कैसे करते हैं ये मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। शाम का अर्घ और सुबह का अर्घ।